हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अन माई चैनल इंडियन कीचन, जहां पे हम हल्दी खाना बनाएंगे, पर टेस्ट में कोई भी कॉम्प्रमाईज नहीं होगा, तो चलो शुरू करते हैं हम हमारी आज की रेसीपी हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी स्पेशल डीस है दिलिशस राइता देखे, यह देखने में जितना अच्छा दिख रहा है, उतना ही टेस्टी और उतना ही हल्दी है तो हम देख लेते हैं कि हमें कौन-कौन से इंग्रिडियन्स चाहिए मैंने यह 500 ml दहीं, 2 टेबल स्पून अनियन, 2 टेबल स्पून कैपसिकम, 3 टेबल स्पून अनारदाना, 1 एंड हाफ टेबल स्पून ग्रिन चिली, 2 टेबल स्पून सुगर, 1 एंड हाफ टेबल स्पून मस्टर पेस्ट और 1 टेबल स्पून सॉल्ट लिया है अब हम इस सारे ingredients को एक करके दही के अंदर mix कर देते है और हाँ मैंने यहां green chili का use किया है अगर आप green chili का use नहीं करना चाहते है तो आप इसे avoid भी कर सकते है मैंने यहां mustard paste बनाने के लिए mustard के seeds को mixy जार में crush कर लिया है पर आप इसे एकदम बारिक पाउडर जैसा क्रश मत करना थोड़ा दानेदार रखना ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए और फ्रेंज मैंने यहां आपको जो भी इंग्रिडियन्स के नाब बताये है वो 500 ml दहें के मताबिक है तो आप अगर इस तरह से सारे इंग्रिडियन्स लेके एक राइता बनाएंगे तो बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगा आपको इसे चखने की भी जरूरत नहीं रहेंगी तो तयार है हमारा एक राइता आपको अगर इडिश पसंद आई तो आप एक बार ट्राइ जरूर करना और हाँ कमेंट करना मत भूलना